बिस्मिल्ला अर्मान रहीम असलाम अलेकुम टू पी एसल स्पेशल ट्रांस्मिशन आफ स्पोर्ट्स वन यह आप हमारे सीरीज आफ ट्रांस्मिशन चल रही है जिसमें हर मेरे साथ शुया मौम साथ जो किसी सारूप के मौताज नहीं है अब ही जो माsst़ चल रहा है मेरे सुखराइड रहाँ तक मुलतान सुल्तान के हक में थोड़ा बहुत है और बहुत उम्दा उन्होंने बैटिंग की और अब कोईटा ग्लैडियेटर के पास ये मौका है कि वो किस तरह से मैच जीत भी सकते हैं जीत सकते हैं दो और में 24 रंड वेरी मैच पॉसिबल लेकिन उनकी साथ विक्टें गिर चुकी हैं ये मसला है उनके साथ क्योंके इस से पहले आउट होने वाले प्लेयर हैं इफ्तिकार एहमत उन्होंने तीस रंड बनाये थे बड़े तेस खेले थे बहुत चक्के भी उन्होंने लगाये थे लेकिन इस वक्त कोईटा के लिए मुश्किल सुरतेहाल है जरूर लेकिन कैसे ये मैच जाता है इसमें त आफस्तुपी इसलामाद यूनाइटेट आर अन हाई अफकोर्स आज और पर कल के दिन कराची किंग्स की प्रैक्टिस का सेशन भी है और भी बहुत सारे मामलाथ हैं जिए पर हम बात करेंगे इस पी एसल में शोयब मुहम्मद साहब के साथ शोयब मुहम्मद साहब असलाम तो मैं समझता हूं कि अभी भी जो जो दूसरी टीम है मुलतान उनका थोड़ा स्लाइट एज मुझे नजर आ रहा है से कि यह चौबे एक्टिस रंग करना यारा बॉलों में इतना असान नहीं होगा अंट्री ऑनलेस के एक दो बड़ी हिट में काम्याबी मिले विक्रे सिर तरफ हैं तेरा बॉलों में थर्टी बहुत अच्छे के इव्तेखार ने लेकिन एक बाइर जाती बॉल पर उनको एज लगी वहां मैच एकदम जो कोईटा के जो फेवर में था वहां से बिलकुल टरन अराउंड होके इनके फेवर में ज्यादा आ गया अभी ऐसन अली खेल होता है ना जो रन स्कोरिंग शॉट होता है नचली आप या बाउंड तो प्लेडा शॉट अवरी नाव एंदेन इम्रान खान साब के उपर है के उनको मोटिवेट करें और वो खुद कितना आना चाहते हैं नहीं आना चाहते हैं यह तो टेप बॉल क्रिक्ट में तो आगे पाकिस्तान समवेर और देखते हैं क्या इस हवाले से बात होती है अब मैं ब्रेक ले रहा हूं ब्रेक के बाद वापस आएंगे बाबर आजम पर इनालिसिस होगा बड़ा कीन इनालिसिस होगा कि बाबर आजम क्यों स्कोर नहीं कर रहे हैं क्योंके बहुत बड़े प्लेयर है पाकिसान के नबर वन प्लेयर तो है ने कि दुनिया में माने जाते हैं बाबर आजम पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद वेलकम बैक तो स्पोर्स वन स्पेशल फॉर दिस पी एसल सेवन जो के भी खत्म हुआ एक मैं मुकाबला मुलतान सुदान ने जीता और कोटाग लेडियर को हार हुई कल मुकाबला होगा कराची किंग्स एक बड़ी टीम है और काफी महंगी टीम है और काफी फैन फॉलोइंग है कराची शहर में मुकाबले हो रहे हैं लेकि कराची किंग्स को कले कभी तक नहीं मिल सका कराची किंग्स के कप्तान है बाबर आजम बाबर आजम पे बहुत ज्यादा बात हो रही है बावराजम पर ऐसी बात हो रहे हैं कि रिजवान के साथ वो खेलते हैं तो वो कमफ़टबल होते हैं या उनका एरिया आफ कमफर्ट वो वहाँ पर शौट्स नहीं केल रहे हैं आफ साइट पर पॉइंट से एक्स्टर कवर के दरमयान कि शौइब भाई मेरे पास हैं तो इन से ज्यादा बेतर आफ स्टरम को तो कोई नहीं जानता शौइब भाई आपको क्या कमी नदर आ रही है वावराजम में क्या वो करना चाहरे हैं जो उन से नहीं हो रहा है अज़िवाई बात यह हैं कि अभी तक तो वो अमंग दर रन गे आफ पर भी अच्छा खेले जो उनका एक जो क्लास एक्ट जो कवर ड्राइब वगरा बैक फूट और फ्रंट पूट पर खेलते हैं वो भी खेले हैं लेकिन नॉट इसलिए के जो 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 लिमिटेड नंबर आफ जो मैचेज हुए है उसमें एक तो इनिंग में अच्छ बैक बोन इतनी स्ट्रॉंग हो जैसे अभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के अंदर शुए मलिक भी पांच नंबर के उपर आ रहे हैं पीछे आसिफ अली भी आ रहे हैं और सब आके शो कर रहे हैं तो फिर आप उस कॉन्फिडेंस के अंदर खेलते हैं और आपके वो शॉट ट्राइटन हैं और ऐसा नहीं है कि इनके जो पहले जो खेलते थे उससे उनको रंज नहीं मिलते थे वो उनको वर्ल्ड रैंकिंग या टॉप क्लास इस ते में रैंकिंग या पिछले इक दो साल के अंदर दुनिया के मानेवे प्लेयर कौन सी टेकनिक के उपर हुए उसी ट रहे हैं और वो पांच में से चार इनिंग के अंदर परफॉर्मंस दे रहे हैं तो कहां वो कहां सोचेगा कि यार मैं अब क्या दुनिया के हर शौट तो एक प्लेर नहीं खेल सकता ना या आप जिस तरह चौका चौका मारते हैं जरूरी नहीं कि मैं भी मेरा स्कोरिंग का तर और कहती है मेरे हो सकता है कि कुछ और बोले उस बॉल पर अगर कुछ बॉलें तो जरूर सिमिलारिटी हो सकती है चौका माने कवर ड्राइव है बिलकुल आस्किंग फॉर टू हिट वाली बॉल आती है तो वो तो आप भी सेम खेलेंगे मैं भी सेम खेलूंगा लेकिन जो थ दूसे से फर्क होता है पिर जौती चीज यह के बाबर आजम के साथ बहुत से हमारे प्लेयर और वही प्लेयर हैं जो ड्रेसिंग रूम पक्सान टीम का शेयर करते हैं तो वह उनसे बात भी करते होंगे कि याँ यह यह बॉल आज किसी फॉरण टीम के इस प्लेयर ने यहां चीज उनको वह इतनी ज्यादा उस लेंट ओ लाइन के ऊपर बॉल भी नहीं करी जारी कि वह वह आला शॉट खेले और वह जबरदस्ती वह शॉट नहीं खेल सकते हैं इसलिए कि जो क्लास एक बैट्समन है वह मेरिट ओफ दॉ बॉल के ऊपर ज्यादा तर खेल रहा होता है और उसको उस तरह से रन मिल रहे होतें ये विक्तें जो पिछिसें बहुत अच्छी बैटिंग विक्ते हैं लेकिन यट इस से पहले जितनी Ш वहां यूए में भी हमने देखा या बहुत सी और कंट्रीज के अंदर, बहुत जब बल्ले से वहां पिछ से निकलता है, तो वह पेस ऑफ बॉल भी चाहिए होता है, वह वह वाले शॉट एक्सेक्यूट करने के लिए, तो ऐसा नहीं है, मेरी नजर में, पाक्षाद के वह बढ़ें, यूजर में बहुत जब बनाव होता है, तो यूजर में बढ़ें पांच जास या पंदर मैचिस के अंदर, विजवान नहीं को सपोर्ट करें, तो उसके साथ-साथ, पिछे बहुत ज्यादा अच्छी मिलने की वज़ा से, वह वह शॉट खेल सकत तो यट रिलाइ कर रहे थे अपने लेट ओर बैट्समेंट जो पाक्षाद टीम के जो थे, अब इनकी टीम के अंदर वीक्नेस हैं, तो अपने शॉट तीम के अंदर कराची किंग्स के वीकनेस अगर आप हाइलायट कर सकें, तो बोलिंग में आमिर उनके पास नहीं है, वो बोलिंग में वीकनाई वीकनाउड है और उनकी टीम का लेकिन जो करन्ट टीम होती है जो आन देड़ आप अनौन्स करते हैं, उस टीम के साथ आप वाकिन करते हैं, विन यो गो इन्टू बैट रादे यो थिंकिन ओ, आमिर नहीं है, मैं बैटिंग तो कर रहा हूँ, आमिर नहीं करेगी तो फिर मैं आफ टू डबल चेक माई शॉट और फिर वो उस तरह से केलेंगे राधा जैन एक खुला शॉट केलेंगे वो दो रन के लिए प्लेंगे अब कल के मकाबले पर आज़े मेरा अधाज है लेकिन अच्छा कल डिस्प्ले किया था थोड़ा वदन के बारे मैंने आप से पूशा था कल भी यह बहुत ज़्यादा डिबेट होती है खिर कल खत्म होगी दिबेट अब मुलतान सुल्तान भी ओना हाई जाएगी और इसलामबाद यॉनाइटेट भी ओना हाई नौ विक्टों से मैच जीता है इसलामबाद यॉनाइटेट ने इससे पहले बाला तो आपको अब क्या लगता है मैच में नहीं का मैच कल मुलतान और इसलामबाद कल मैच है और मुलतान की टीम अफकॉस बहुत अच्छी जारी है यह बहुत अच्छा अभी तक के जितने म बेस्ट मैच में एक्सपेक कर रहा हूं कल गुड क्रिकिट देखने में आईगी और कॉंपेटिटिव होगी और उसमें बड़े अच्छे प्लेर डेफिनेटली हैं और लेकिन टीट्वेंटी में तो यह होता है कि चार ओवर हेर और देर जो ज्यादा अच्छा क्रूशल ट आता है कि कौन सा क्रूशल मॉवमेंट है और उसमें हमारी टीम को क्या करना चाहिए कि बास दफ़ा वित्ते हैं आपको नहीं गिरानी होती है और रंड को एक्यूमिलेट करके करीब टार्गेट जो एवरिज चाहिए होता है उसके करीब रहना पड़ता है अगर फसी वी ट से जीतने पर बहुत ज्यादा हाय जरूर होगा लेकिन मैं समझता हूं कि मुल्तान की टीम इस वक्त ज्यादा मैचिस भी खेल चुकी है कॉन्फिडेंस भी उनका ज्यादा होगा इस वक्त और एक्सपेक्टेशन इट कुड़ भी एनिबडी मैच लेकिन मेरे ख्याब से शा जाएंगे साथ तारीक के बाद तो ये कोई कि किस तरह से देख रहे हैं आपके पहले देख नहीं होंगे उनकी जगह कोई और होगा कोई और नहीं होगा तो कभी इंजरी हो जाती है एक दफ़ाम साउथ आफरीका में खेल रहे थे तो सुबह प्रैक्टिस हो रही थी इन ज ने एक नॉर्मल कैश आया उसका पूरा यहां से यहां तक फट गया और वो मैच नहीं किर सका तो अनफोर्सीन चीजें होती है तो आप ओपनर है थेना ओपनर है स्टरलिंग भी तो ओपनिंग कॉम्बनेशन का चेंज होना कोई फर्क पड़ता है टीम पे नहीं यह तो दे अब आज के प्रोग्राम से बस मैं इजास्त चाहूंगा आपसे मुलतान सुल्तान और इसनाबाद यूनाइटिट का जुमकाबला कल होगा उसके बाद आपके सामने फिर हाजर होंगे मुलाहाफिस